तो गाइज़ आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आपके फ़ोन में जो वाईफाई है, जब भी आप वाईफाई से इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं तो दोस्तों आपका जो फ़ोन है वाईफाई है वो ऑटोमेटिकली बार बार बंद हो रहा है, बार बार डिसकनेक्ट हो रहा है, बंद होता है, ऑटोमेटिकली बंद होता है, फिर से कनेक्ट हो जाता है, फिर से बंद हो जाता है। तो इस तरीके से आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूं कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो दोस्तों आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले तो गाइज़ आप सेटिंग पे जाइए। सेटिंग में आने के बाद आपको वाईफाई पे क्लिक करना है और वाईफाई पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से बंद कर देना है अपने फ़ोन में वाईफाई को और यहाँ पे आपको फिर से सेलेक्ट करना है। और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इस तरीके से आप बंद करके ऑन करेंगे तो हो सकता है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। बट अगर नहीं हो रही है तो दोस्तों आपको इस तरीके से क्या करना है, आपको यहाँ पे आपको जो है बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको जो सेटिंग का एप्लीकेशन है यहाँ पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको स्टोरेज का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और अपना डाटा जो है वो क्लियर कर देना है। हो सकता है आपने गलती से कुछ सेटिंग कर रखी हो जिसके कारण ये प्रॉब्लम आ रहा है, वो सारा का सारा जो है क्लियर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप उसको सेटिंग करके देखिए दोस्तों, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। और यहाँ पे आप अपने फ़ोन को एक बार रिबूट करिए, रिस्टार्ट करिए या तो फिर पावर ऑफ करके उसको ऑन करिए, फिर हो सकता है आपकी प्रॉब्लम फिर से सॉल्व हो जाए। तो आप जो है इन सभी तरीकों को अपने फ़ोन में अप्लाई करके देखिए दोस्तों, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है या तो फिर पोको का फ़ोन है, उसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो आप अपने फ़ोन में दोस्तों एम आई यू आई का जो वर्जन होता है, जो कि आपके फ़ोन में हमेशा अपडेट का आता रहता है एम आई यू आई करके, तो आप उसको समय समय में अपडेट करते रहिए, फिर आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।